सभी शिक्षक बंधुओं को मेरा नमस्कार। आज हम सब इस वीडियो में समर्थ पोर्टल के समस्त दिव्यांग बच्चों को प्रेरणा पोर्टल से लिंक करने की पूरी प्रक्रिया को सीखेंगे। प्रेरणा पोर्टल एवं समर्थ पोर्टल पर रजिस्टर्ड दिव्यांग बच्चों को लिंक करने की प्रक्रिया सभी नोडल टीचर एवं स्पेशल एजुकेटर द्वारा संपन्न किया जा सकता है। इसके लिए आगे वीडियो में हम सब विस्तार से जानेंगे। सर्वप्रथम नोडल टीचर या स्पेशल एजुकेटर जितने भी रजिस्टर्ड बच्चे होते हैं, उनके प्रोफाइल पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद नोडल टीचर के विद्यालय में जितने भी बच्चे हैं वो दिखने लगते हैं। बारी बारी से हम उन सब बच्चों को प्रेरणा पोर्टल से लिंक करने की प्रक्रिया को सीखेंगे। अब जैसे ये ऊपर वाली बच्ची इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद click here to verify, Prerna portal पे वेरीफाई करने के लिए बता रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और enter unique ID provided by Prerna app, तो प्रेरणा ऐप से उस बच्चे की यूनिक आईडी हम निकाल लेंगे। तो अब यूनिक आईडी निकाल लेंगे तो उस यूनिक आईडी को यहाँ पे फिट करेंगे। फिट करने के बाद हम क्लिक here to verify करेंगे। क्लिक here to verify करने के बाद प्रेरणा पोर्टल पे उस बच्चे की डिटेल्स को दिखा देता है। ऊपर समर्थ पोर्टल पे जो बच्चे का डिटेल्स है उसको दिखाता है और नीचे प्रेरणा पे। जब दोनों डाटा सेम हो जाता है तब हम कंफर्म करते हैं। अगर समर्थ और प्रेरणा के डेटा में अंतर है, अगर अल्फ़ाबेट का भी अंतर है, तो हम पुनः बैक होकर उस बच्चे की डिटेल में चेंज करके फिर वो वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे उस बच्चे की डिटेल में अंतर है तो हम उसको पुनः अपडेट कर लेंगे प्रेरणा पोर्टल के अनुसार। और सारे डिटेल सेम थे, एक ही डिटेल में अंतर था जिसको हमने अपडेट कर लिया। अब ओके करके पुनः हम क्लिक here to verify पे चले जाएंगे। पुनः यूनिक आईडी नंबर डालेंगे।
पुनः क्लिक here to verify करेंगे। अब देखिए, अब नीचे लिख रहा है समर्थ एवं एवं प्रेरणा में बच्चे की डिटेल का मिलान ध्यानपूर्वक कर लिया। इसका एस आर नंबर, क्लास और माता पिता का नाम सब सेम है, डेट का भी अंतर नहीं है। अगर होगा तो हम मिलान करके पुनः अपडेट कर लेंगे। उसके बाद कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद लिखता है कि क्या दोनों समर्थ एवं प्रेरणा पे बच्चे का डिटेल मिला लिया गया है? Yes. Child has been mapped with Prerna portal. Okay. Prerna portal पे किसी भी बच्चे का यूनिक आईडी जानने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं और उस बच्चे की डिटेल के सामने दाहिने तरफ स्क्रॉल करके जाते हैं तो ये आता है स्टूडेंट एडमिशन, स्टूडेंट क्लास, उसके बाद ये आ गया स्टूडेंट यूनिक ID number. ठीक है, क्लास के बाद स्टूडेंट यूनिक नंबर दिया है। इसी यूनिक नंबर को हम समर्थ पोर्टल पे वेरीफाई करने के लिए वहाँ पे फीड करते हैं। तो जिस बच्चे का भी हमें यूनिक आईडी नंबर चाहिए वो हम स्क्रॉल करके उस बच्चे के सामने चले जाते हैं और जाने के बाद उसके दाहिने तरफ आके उसका यूनिक आईडी नंबर ये लिख लेते हैं। नोडल टीचर हो चाहे स्पेशल एजुकेटर, इस यूनिक आईडी को नोट करके हम समर्थ पोर्टल में वेरीफाई करने के लिए यूज करते हैं। धन्यवाद।